हेलो फ्रेंड्स, आज मैं शेयर करने वाला हूं आपके साथ एक अच्छे से वैकेंसी के बारे में। तो सबसे पहले इसकी तीन खास बातें बता देता हूं जिसमें आपको अच्छा लगेगा। पहली बात, ये डायरेक्ट इंटरव्यू होने वाला है। दूसरी बात, एप्लीकेशन फ़ीस नहीं कोई मेंशन किया गया है Notification में। और तीसरा बात यहाँ पे है कि आपको इंटरव्यू अगर डायरेक्ट होता है तो उसे अटेंड करने का आपको टू एंड फ्रॉम का पैसा भी रिइम्बर्स कर दिया जाएगा। तो इन तीन अच्छी चीज़ों के साथ शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। और वैकेंसी की कंपनी का नाम जैसा कि मैंने बताया Balmer and Lawrie company limited है, पीएसयू है ये भी। नेम ऑफ the post यहाँ पे डिप्टी मैनेजर फाइनेंस अकाउंट्स है। नंबर ऑफ वैकेंसी की बात करें तो सिक्स है और एज क्राइटेरिया की बात करें तो यहाँ पे थर्टी टू ईयर्स रखा गया है। पे स्केल यानी सैलरी की बात करें तो इस लेवल पे fifty thousand to one lakh sixty thousand का पे स्केल रखा गया है, जहाँ पे सीटीसी आपका फोर्टीन लाख बनने वाला है। आप Notification में भी देख सकते हैं, कोई यहाँ पे मिसलीडिंग सीटीसी नहीं बता रहा हूँ मैं, सीटीसी आपका फोर्टीन लाख का मेंशन किया गया है Notification में। बात करते हैं क्वालिफिकेशन की, तो एज यूजुअल यहाँ पे सी ए सी एम ए मांगा गया है क्वालिफिकेशन, यानी chartered accountant and cost accountant अगर आप हैं तो एलिजिबल हैं इस पोस्ट के लिए। इसके साथ आपके साथ पास फाइव इयर्स का एक्सपीरियंस फाइनेंस एंड अकाउंट्स में होना चाहिए। उसके बाद अगर यहाँ पे सेकेंड पोस्ट की बात करें तो इसी में मेंशन किया गया है इंपॉर्टेंट नोट में कि आप असिस्टेंट मैनेजर फाइनेंस के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं अगर आपके पास मिनिमम वन ईयर का एक्सपीरियंस है, यानी फाइव ईयर का एक्सपीरियंस है तो आप डिप्टी मैनेजर के लिए अप्लाई कर सकते हैं फोर्टीन लाख के पैकेज के लिए। और एक साल का मिनिमम एक्सपीरियंस है या दो साल का है या एक साल से मतलब ऊपर है और पाँच साल से कम है तो आप असिस्टेंट मैनेजर फाइनेंस के लिए अप्लाई कर सकते हैं, जिसका पे स्केल आपका forty thousand to one lakh forty thousand है, जहाँ पे आपका C T C eleven lakh per annum बनने वाला है। तो काफ़ी अट्रैक्टिव पैकेज है, आप अप्लाई करना चाहते हैं, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को मीट कर रहे हैं तो ज़रूर करिए। इंपॉर्टेंट डेट की बात करें तो सिक्सटीन फरवरी 2021 से एप्लीकेशन आपका ऑनलाइन स्टार्ट हो चुका है। लास्ट डेट ऑफ एप्लीकेशन की बात करें थर्टीन मार्च 2021 है। प्लेस ऑफ पोस्टिंग की बात करें तो एज पर Notification इनिशियली आपको कोलकाता हेड ऑफिस में, इस कंपनी का हेड ऑफिस कोलकाता में है, सो वहाँ पे आपको प्लेस ऑफ पोस्टिंग दिया जाएगा। उसके बाद आपको कहीं भी ट्रांसफ़र किया जा सकता है। बाल्मर लॉरी का जो भी ऑफिस है, लाइक मुंबई में है और भी जगह है इंडिया में कहीं भी, तो आपको ट्रांसफ़र किया जा सकता है as per the requirement of the company. जैसा कि एप्लीकेशन फीस मैंने बताया नील है यहाँ पे। सिलेक्शन प्रोसेस यहाँ पे मेंशन नहीं किया गया, एग्जाम होगा क्या होगा, तो I think यहाँ पे डायरेक्ट इंटरव्यू होने वाला है, क्योंकि जो क्वालिफिकेशन के साथ एक्सपीरियंस मांग गया वो काफ़ी ज़्यादा है, तो काफ़ी कम लोग यहाँ पे अप्लाई करेंगे। सो, अगर नंबर ऑफ एप्लीकेशन ज़्यादा आते हैं तभी ये कंडक्ट कर सकते हैं आपका online exam, most probably for assistant manager but not for the deputy manager finance accounts. So आप पोस्ट को अप्लाई करिए, डायरेक्ट इंटरव्यू है तो इंटरव्यू का प्रिपरेशन करिए। जो भी यहाँ पे सिलेक्शन क्राइटेरिया होगा आपको बाय मेल जो भी कैंडिडेट शॉर्ट लिस्टेड किए जाएंगे उन्हें बता दिया जाएगा। और ये पूरा आपका ब्रीफ डिटेल था। अगर आप इसको अप्लाई करना चाहते हैं, अगर अप्लाई करने जा रहे हैं तो इस इन्फॉर्मेशन के साथ आप एक बार Notification को केयरफुली पढ़ लीजिए, उसके बाद ही आप जाके अप्लाई करिए। So thank you friends for watching this video. I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कर दीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस वैकेंसी को अप्लाई कर सकें, कंपटीशन में पार्टिसिपेट कर सकें और अपने करियर में ग्रोथ ला सकें।